Question number third, question number third में दिया हुआ है a wheel makes three sixty revolution in one minute, how many radian does it turn in one second. इसका मतलब है कि एक मिनट में वो 360 बार घूमता है, तो एक सेकेंड में कितना एंगल घूमेगा। अगर हम एंगल का वैल्यू डिग्री में डिग्री में निकाल लें तो उसको हम रेडियन में बदल के आंसर आ सकता है। तो पहले देखते हैं कि एक मिनट में एक मिनट में कितना एंगल, कितना डिग्री रिवोल्यूशन घूमता है, 360 रिवोल्यूशन। तो एक सेकेंड में कितना घूमेगा, 360 बाय सिक्सटी, तो सिक्स रिवोल्यूशन घूमेगा। और हमको पता है कि अगर एक, एक, एक व्हील एक रिवोल्यूशन करता है तो उसमें वो 360 डिग्री घूमता है, 360 डिग्री घूमता है। तो सिक्स रिवोल्यूशन में कितना घूमेगा, 360 इंटू सिक्स, इक्कीस सौ साठ डिग्री घूमेगा। अब हमको वैल्यू आ गया है कि डिग्री में, अब इसको रेडियन पूछ रहा है तो रेडियन में हम चेंज करेंगे इसको। तो रेडियन में चेंज करने के लिए इक्कीस इक्कीस सौ साठ degree into pi by one eighty से मल्टीप्लाई करेंगे, तो जीरो जीरो कैंसल, तीन ट्वेल्व, तो आंसर हो गया हमारा ट्वेल्व पाई। क्वेश्चन नंबर फोर में दिया हुआ है कि कोई एक सर्किल है जिसका सौ हंड्रेड सेंटीमीटर रेडियस है और कोई एक आर्क दिया हुआ है जिसका की लेंथ बाय ट्वेंटी टू सेंटीमीटर है। तो बताना है कि वो आर्क सेंटर पे कितना एंगल सबटेंड करेगा, मतलब ये थीटा निकालना है। तो रिक्वायर्ड एंगल बराबर required angle equals to theta होगा, तो यही थीटा हमें फाइंड करना है। तो देखते हैं अब, तो हमको पता है कि ये थीटा बराबर होता है arc upon radius, length of arc, length of arc upon radius of circle. तो लेंथ कितना है, ट्वेंटी टू अपॉन हंड्रेड, तो ये हमारा आ गया रेडियन में। अब इसको हम डिग्री में चेंज करते हैं तो यही डिग्री वैल्यू होगा हमारा, तो twenty two by hundred. Radian को डिग्री में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, इसको वन एट्टी बाय पाई से मल्टीप्लाई करेंगे, twenty two by hundred into ये कैंसिल हो जाएगा, one eighty into seven by hundred, तो one twenty six by ten इतना डिग्री हो जाएगा।
अब ये चूँकि फ्रैक्शन में है तो ये इसको प्रॉपर फ्रैक्शन में बदलेंगे, तो इसको हम लिख सकते हैं one twenty six by ten degree है, three sixty by sixty three by five, twelve three by five, ये डिग्री में है तो इसको हम मिनट में चेंज करेंगे, तो बारह degree three by five into sixty, तो बारह डिग्री छत्तीस मिनट आंसर हो जाएगा। तो थीटा बराबर हो जाएगा बारह डिग्री छत्तीस मिनट।